Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, आज मैं आपके सामने राजस्थान में एक नई विज्ञप्ति लेके आया हूं और उस विज्ञप्ति के बारे में दोस्तों बहुत कम लोगों को पता है और जिसमें पदों की संख्या है वो भी दोस्तों भारी मात्रा में है। तो चलो दोस्तों देखते हैं इस विज्ञप्ति के बारे में। विज्ञप्ति है दोस्तों, राजस्थान कंप्यूटर टीचर भर्ती है। राजस्थान कंप्यूटर टीचर भर्ती है, उसके बारे में दोस्तों आज अपन बात करेंगे और उसके बारे में सारी चीज़ देखेंगे अपन। योग्यता क्या है, फॉर्म कब भरे जाएंगे, ठीक है, सिलेबस क्या है, सब देखेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं। राजस्थान कंप्यूटर टीचर वैकेंसी 2019, राजस्थान कंप्यूटर टीचर वैकेंसी 2019 यानी कि जिसको अपन बोल सकते हैं कंप्यूटर शिक्षक भर्ती 2019। तो दोस्तों आपने देखा होगा थोड़े दिन पहले अखबार में एक न्यूज़ आई थी और वो न्यूज़ थी दोस्तों क्या, तो देखो, बिना कंप्यूटर शिक्षकों के स्कूल में हो रही है पढ़ाई, पिछली सरकार ने केंद्र के सहयोग से भर्ती का किया था ऐलान, इस सरकार ने फाइल वित्त विभाग के पास भेजी, मंजूरी का इंतजार। ये जो अखबार की कटिंग है दोस्तों, और ये अभी कुछ ही दिनों पहले की है, अखबार की कटिंग है जिसमें ये कहा गया था और अब दोस्तों इसको मंजूरी है वो वित्त विभाग से मिल चुकी है। ठीक है, सबसे खुशी की बात यह है कि वित्त विभाग से इसको मंजूरी मिल चुकी मिल चुकी है और इसमें जो पदों की संख्या है वो दोस्तों इसमें रखी गई है दस हज़ार उनचालीस, दस हज़ार उनचालीस इसमें पदों की संख्या रखी गई है। हालांकि ऑफिशियल अनाउंसमेंट है, वो होना बाकी है, ठीक है, क्योंकि मेन इसमें कारण ये रहा है कि ईडब्ल्यूएस वाला जो आरक्षण का मैटर है, ठीक है, जिसमें जो पहाड़ी क्षेत्र आते हैं, ठीक है, आदिवासी इलाके आते हैं, उनको इसमें अभी इंक्लूड नहीं किया गया है। मेन मुद्दा अभी वही चल रहा है, उसके कंप्लीट होते ही दोस्तों ये वैकेंसी इसके फॉर्म है वो चालू हो जाएंगे। तो देखो इतने स्कूलों में है कंप्यूटर लैब, तो देखो आईसी फेज प्रथम में 2500, आईसी फेज द्वितीय में 2000, आईसी फेज तृतीय में 2500, आईसी आईसीटी चतुर्थ व पंचम फेज 828, क्लिक योजना ग्यारह सौ बहत्तर, मॉडल स्कूल एक सौ चौंतीस और व्यावसायिक शिक्षा 905, ठीक है। तो ये है इस, इतने हैं स्कूलों में लैब और दस हज़ार उनचालीस इसमें पदों की संख्या है वो अभी निकलेगी, ठीक है। वैसे तो दोस्तों पदों की संख्या है वो खाली है लगभग पच्चीस हज़ार है, लेकिन अब की बार सिर्फ दस हज़ार पदों पर यह भर्ती की जा रही है। तो देखो, प्रधानमंत्री एक तरफ डिजिटल इंडिया का सपना साकार करने में लगे हैं, दूसरी तरफ प्रदेश में कंप्यूटर शिक्षा की पढ़ाई के शिक्षक ही नहीं हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये देखो गोविंद सिंह डोटासरा, इन्होंने दोस्तों देखो क्या कहा है कि प्रयास है हिंदी माध्यम के स्कूलों में भी कंप्यूटर शिक्षक लगाए जाएं, इसके लिए प्रस्ताव वित्त विभाग को भेज दिया है। वित्त विभाग कई आधारों पर देखता है, वहां से मंजूरी मिलने के बाद ही इससे आगे कुछ कहा जा सकता है। अब दोस्तों यहाँ पर हम हैं वो बात करने वाले हैं राजस्थान में कंप्यूटर टीचर वैकेंसी 2019 के ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट होंगे, ठीक है। राजस्थान में कंप्यूटर शिक्षक भर्ती 2019 का नोटिफिकेशन कब जारी होगा, राजस्थान में कितने पदों के लिए कंप्यूटर शिक्षण भर्ती का आयोजन किया जाएगा, कंप्यूटर शिक्षक के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, कंप्यूटर शिक्षक भर्ती 2019 का सिलेबस क्या रहेगा, कंप्यूटर शिक्षक भर्ती के लिए कौन-कौन आवेदन कर सकते हैं, ये सभी चीज़ें हैं। ये दोस्तों आज अपन इसमें जानेंगे इस वीडियो में कि इसकी एज की सीमा क्या रहेगी और सिलेक्शन के लिए परीक्षा पैटर्न है वो क्या रहेगा। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो कंप्यूटर टीचर भर्ती की परीक्षा है ये आरपीएससी द्वारा लिया जाएगा, ठीक है। इसकी परीक्षा है वो किसके द्वारा ली जाएगी, आरपीएससी के द्वारा ली जाएगी कंप्यूटर शिक्षा भर्ती की, ठीक है। अब देखो राजस्थान में दस हज़ार स्कूलों में कंप्यूटर लैब पर कंप्यूटर शिक्षकों के पद स्वीकृत नहीं है, जबकि नौवीं और दसवीं कक्षा में कंप्यूटर शिक्षा अनिवार्य है। कला शिक्षा की इसी तरह इसमें भी फर्जी तरीके से अंक देकर खाना पूर्ति की जा रही है। पहले सरकार ने संविदा पर कंप्यूटर शिक्षक लगा रखे थे, लेकिन सरकार ने इन शिक्षकों को पिछले साल हटा दिया था। अब शिक्षक वापस लगाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। कंप्यूटर योग्यताधारी सरकारी स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षकों के पद सर्जित करने की मांग कर रहे हैं। तो दोस्तों टोटल और टोटल इसमें पच्चीस हज़ार से अधिक कंप्यूटर शिक्षक हैं वो बेरोजगार हैं, ठीक है। पच्चीस हज़ार से अधिक कंप्यूटर शिक्षक है वो बेरोजगार है और इसमें इस भर्ती में दस हज़ार कंप्यूटर शिक्षकों की भर्ती निकलेगी, दस हज़ार उनचालीस, ठीक है, याद रखना दोस्तों। और कंप्यूटर टीचर वैकेंसी 2019 का इंतज़ार कर रहे हैं, यानी कि टोटल जो पच्चीस हज़ार से अधिक कंप्यूटर शिक्षक हैं वो बेरोजगार हैं, जिसमें से दस हज़ार पदों की ये भर्ती की जाएगी। और देखो, भाजपा सरकार ने केंद्र के सहयोग से कंप्यूटर शिक्षकों की भर्ती का ऐलान किया था, लेकिन पाँच साल में भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं हुई और कांग्रेस सरकार ने फाइल वित्त विभाग के पास भेजी थी। ठीक है, कंप्यूटर शिक्षक भर्ती 2019 का प्रस्ताव वित्त विभाग को भिजवा दिया है और मंजूरी मिलने का इंतजार है। ठीक है, तो दोस्तों इसकी जो मंजूरी है वो मिल चुकी है। ठीक है, इंतजार नहीं है, मिल चुकी है। ठीक है, और इसके पदों पर दोस्तों भर्ती की तैयारी की जा रही है। सिर्फ ई डब्ल्यू एस वाला जो मैटर है वो अटक रहा है, बाकी सभी लगभग लगभग वैकेंसियां हैं उनका प्रारूप सभी का तैयार हो चुका है। बस ई डब्ल्यू एस वाला जो मैटर चल रहा है वो एक बार ख़त्म हो जाए और ख़त्म होते ही सारी वैकेंसी दोस्तों एक साथ आएगी। ठीक है, देखो कंप्यूटर से कंप्यूटर शिक्षक भर्ती 2019 एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है? यदि आपके पास मान्यता प्राप्त संस्थान या यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर में कोई भी डिग्री है तो आप कंप्यूटर शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। पहले जिन विद्यार्थियों ने आर एस सी I T कर रखा था उन्हें भी कंप्यूटर शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होने की मांग उठी थी। ठीक है, यानी कि जिन्होंने आर एस सी I T कर रखा था उनके लिए भी दोस्तों ये कंप्यूटर शिक्षा जो परीक्षा है, ठीक है, इसमें इनको भी सम्मिलित करने की मांग उठी थी, लेकिन विरोध के बाद आर एस सी I T वालों को सम्मिलित करने से मना कर दिया था। जिसके बाद सॉरी जिसके पास कंप्यूटर में डिग्री होगी वही कंप्यूटर शिक्षक भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। B C A, M C A, B B A, M S C I T, B tech, graduation in computer science, ठीक है, इनके अंदर होंगे तो दोस्तों वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। Rajasthan computer teacher vacancy syllabus and exam pattern. तो दो, देखो दोस्तों क्या है इसमें सिलेबस और एग्जाम पैटर्न। तो देखो राजस्थान कंप्यूटर शिक्षक भर्ती में सिलेबस और एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा इसके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं है, क्योंकि राजस्थान में काफ़ी वर्षों से कंप्यूटर शिक्षक भर्ती का आयोजन नहीं हुआ है। इसलिए जब तक सिलेबस या एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर कोई न्यूज़ नहीं आती है तब तक आप राजस्थान जीके और कंप्यूटर की तैयारी करें। कंप्यूटर शिक्षक भर्ती में ग्रेजुएशन लेवल तक के प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक है, यानी कि सिलेबस में है वो आपको राजस्थान जीके तो रहेगा ही, साथ में कंप्यूटर रहेगा। ठीक है, और इसकी दोस्तों सिलेबस की विस्तृत जानकारी नहीं है, जैसे ही नोटिफिकेशन आ जाएगा तो आपको वहाँ पे ये इसके सिलेबस के बारे में भी पता चल जाएगा। ठीक है, दोस्तों इसमें सिलेक्शन का प्रोग्रेस है वो क्या रहेगा, सॉरी प्रोसेस क्या रहेगा सिलेक्शन का। तो देखो सबसे पहले आरपीएससी है वो रिटन एग्जाम लेगी, फिर उसके बाद में दोस्तों फाइनल कट ऑफ मार्क्स निकालेगी और फिर उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद में दोस्तों आपको आपका सिलेक्शन है वो हो जाएगा। तो बने रहिए Aaradhya RAS Academy के साथ में और सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स और PDF notes, model paper, online free classes और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल फ्री मिलेंगे। और यूट्यूब चैनल हमारा Aaradhya RAS Academy को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो कंप्यूटर शिक्षक पात्रता परीक्षा है, ठीक है, इसके लिए दोस्तों अलग से क्लासें लगवाई जाएंगी और मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज भी शुरू की जाएगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।